हेलो फ्रेंड्स, मैं सनस्टार एस्ट्रो से गुरमीत सिंह आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। धन से जुड़े हुए कुछ विषय आपके सामने लेके आया हूं। इस सीरीज में सबसे पहले मैं इंदु लगन को इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं आपके सामने कि इंदु लगन से धन को देखते कैसे हैं। ये तो बात पिछले कुछ एपिसोड में भी मैं पहले बता चुका हूं कि इंदु लगन का जिक्र कर चुका हूं, अमिताभ बच्चन जी की कुंडली आपके सामने लेकर आया था। How Indu Lagan works as a Dhan Lagan, वो आज आपको बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि उस समय मैंने डिटेल में कुछ भी बात नहीं की थी, तो लोगों ने मेरे से इंक्वायरी की थी इंदु लगन देखते कैसे हैं। तो आज उसी श्रृंखला को मैं धन की पहली वीडियो ही मैं इंदु लगन से स्टार्ट करने जा रहा हूँ। अभी कुछ और वीडियोज आज ही लाऊंगा, बट वो वैदिक चार्ट से दे, देखेंगे कि धन कैसे देखते हैं, फिर केपी कृष्णमूर्ति पद्धति से भी देखेंगे धन को कैसे देखा जाता है। तो आज ये तीनों एपिसोड को आज ही मैं खत्म करूंगा, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी पोजीशन धन को, धन के लिए देखना क्या क्या होता है horoscope के अंदर। सबसे पहले इंदु लगन मैं बता देता हूं इंदु लगन कैलकुलेट कैसे करते हैं। इंदु लगन के लिए लगन से नाइन्थ हाउस और चंद्रमा से नाइन्थ हाउस की जो राशि पड़ती है, इनकी कलाओं को जोड़ना पड़ता है। जैसे इस लगन में ये मैंने कलाएं दी हैं, सन अगर नाइन्थ लॉर्ड बनता है दोनों में से किसी लगन से तो उसके लिए तीस कला मिलती है, मून के लिए सोलह, वीनस के लिए बारह, जुपिटर के लिए दस, मरकरी के लिए आठ और मार्स के लिए छह और शनि के लिए एक। अब इस लगन में देखते हैं, एक horoscope बना पड़ा है मेरे पास, इसमें नाइन्थ लॉर्ड बनते हैं शनि, तो शनि के लिए एक ले लेंगे पहले। फिर चंद्रमा से नाइन्थ हाउस बनता है मून, तो मून के लिए हम सोलह ले लेंगे। ये जो भी इन दोनों का जोड़ आया सत्रह आ गया इनका जोड़, इसको हम बारह से डिवाइड करते हैं, एक नेट फार्मूला है। बारह से कम हो तो उसके लिए अलग समझा दूंगा, बारह से ऊपर हो तो डिवाइड कर देंगे, जो भी रिमाइंडर आएगा, और बारह से नीचे जो भी रिमाइंडर आता है हमारा, और सत्रह नहीं पहुंचते यहाँ पर बारह से नीचे रह जाते, तो जो रिमाइंडर होता है उसको देखते कैसे हैं। यहाँ इस केस में पांच आया, तो जो भी चंद्रमा से पांच घर आगे हमें चले जाएंगे। तो चंद्रमा फर्स्ट हाउस है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, तो हमारा इंदु लगन बन गया जी, ये पाइसिस साइन, ये वाला, ये हमारा इंदु लगन हो गया। अब इसको देखना कैसे, आप, आप आज आपको ये आपका ये संशय दूर करता हूं। इंदु लगन में कोई भी प्लेनेट स्वराशि का हो या अपनी ऊंच राशि का हो, वो बहुत ही अच्छा माना जाएगा। अब ये इस इस लगन में स्वराशि के जुपिटर हैं, तो कहीं ना कहीं ये जुपिटर के गुण गुणों के आधार पे आपको पैसा दिलवाएंगे। अब जुपिटर क्या है? जुपिटर फाइनेंशियल इंडस्ट्री है, जुपिटर कंसल्टेंसी भी है, और जुपिटर आपका फाइनेंशियल इंडस्ट्री भी है, और टीचिंग से भी कनेक्टेड है ये जुपिटर। तो जुपिटर यहाँ पे बने हैं। अगर जुपिटर की जगह मंगल बनते हैं, वो आपको टेक्नोलॉजी से कुछ ना कुछ फायदा करा सकते थे, पुलिस की सर्विसेज से करवा सकते थे, या यहाँ पे स्वराशि के शनि होते वो आपको जमीन से कुछ फायदा करा सकते थे, माइन से फायदा करा सकते थे, या यहाँ पे मरकरी होते फाइनेंशियल इंडस्ट्री से, कंसल्टेंसी से, इंटेलिजेंस से कहीं ना कहीं से फायदा दिलवा सकते थे।
सूर्य होता थे, सूर्य यहाँ पे ऊंच के होते या अपने स्वराशि के होते तो पिता से, राज्य से फायदा करा सकते थे। तो जो भी प्लेनेट इस घर में आएगा स्वराशि का, वो अपने या स्वराशि का आया, उच्च में आए, मित्र राशि में आए, वो अपने गुण धर्म के हिसाब से फायदा घाटा कराते हैं। अब जो भी आपका इंदु लगन पड़ा, वहां पे कोई नीच का ग्रह आ गया या कोई भी नीच के साथ छह सात के साथ में से कोई भी एक ग्रह आ गया, तो वो आपकी अच्छी पोजीशन को नहीं बताता। वो बताता है कि आप बिलो एवरेज रहेंगे पैसे के मामले में हमेशा। अब इसको उसमें आगे नोटिसेबल पॉइंट्स में आपको आज शेयर करता हूं आपके साथ। जुपिटर लगन से second house, fifth house, ninth house और इलेवेंथ हाउस को भी देखो। अपार्ट फ्रॉम दिस जुपिटर लगना, और जो जो ग्रह इसको देख रहे हैं जो इंदु लगन को, उनको भी देखो कुंडली में कितने ग्रह इस लगन को देख रहे हैं। जितने ज्यादा लगनों का, जितनी ज्यादा प्लैनेट्स का इस लगन से संबंध बनेगा, समझ लो उतना ज्यादा पैसा आपको मिलने वाला है। अब इस चार्ट में ही देख लेते हैं, सेकंड लॉर्ड सेवंथ हाउस में बैठ के जुपिटर इंदु लगन से संपर्क बना रहा है, इंदु लग्नेश से भी संबंध बना रहा है, और इलेवेंथ में यहाँ पे शनि आ गए, बहुत अच्छी सिचुएशन को दिखा रहा है। इंदु लगन से पंचम में वीनस और सन चले गए हैं, वो भी बहुत अच्छी सिचुएशन को दिखा रहे हैं। नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, हालांकि नीच के हैं बट बहुत बुरे नहीं दिख रहे, तो वो भी ठीक ही लग रहा है मुझे। तो इंदु लगन को अब आज मैंने आपके सामने दिखाने की कोशिश की कि इंदु लगन से हमने धन को देखना कैसे। अभी इसी सीरीज में मैं दो तीन वीडियो और लाने वाला हूं और आज ही लाऊंगा, तो आपको बाकी सिचुएशन भी धन को देखना कैसे है, horoscope में वैदिक चार्ट में कैसे देखना है और आपका कृष्णमूर्ति पद्धति में कैसे देखना है, वो भी मैं आज को आपको आज ही क्लियर करूंगा। आप मेरा ये वीडियो शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks friends, thanks.